Hello students, welcome back to your favourite channel Magnet Brains. This is me Shipra Tiwari. बहुत बहुत स्वागत है इस चैनल में। आपको प्रोवाइड कराया जाता है बिल्कुल बेहतरीन एक नंबर एजुकेशन, वो भी बिल्कुल फ्री, ताकि आप अपनी लाइफ में बहुत बेहतरीन कुछ कर सकें। तो लास्ट क्लास में अपन लोगों ने क्या पढ़ा था उसमें हो सकता है कि आपको थोड़ा बहुत कंफ्यूजन हो, इसलिए मैं आपको एक छोटा सा क्विक रिवीजन देना चाहती हूँ। लेना चाहो तो ले लो, और अगर समझ में आ गया है तो भी सुन लो थोड़ा सा। तो लास्ट क्लास में हम लोगों ने थोड़ा सा Basidiomycetes क्लास को पढ़ा था, जिसमें मैंने आपको उसके जनरल कैरेक्टरिस्टिक्स बताए थे, जिसमें मैंने आपको गैनोडर्मा स्पीशीज के बारे में बताया था। मैंने उसमें ये भी बताया था कि जंगल को लगाना बहुत मुश्किल, उसको उगाना बहुत मुश्किल, पर गैनोडर्मा इतना खतरनाक फंगस है, इतनी खतरनाक जो है फंजाई होती है कि पूरा पूरा जंगल तबाह कर देती है। आई बात समझ में? फिर मैंने आपको बताया था इसके सेप्टा के बारे में क्या होता है, कौन से प्राइमरी माइसीलियम, सेकेंडरी माइसीलियम। फिर मैंने इनके स्पोर्स के बारे में मैं आपको बताया था कि जनरली इनके में सेक्सुअल रिप्रोडक्शन ही होता है, पर सेक्सुअल रिप्रोडक्शन भी बड़ा ही अजीबो गरीब टाइप का होता है, वो भी मैंने आपको बताया। फिर मैंने आपको बताया कि एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन इनके में इनके में नहीं होता, इनके में वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन होता है जिसमें माइसीलियम टूट जाता है और वो नया बेसिडियम बना लेता है। उसके बाद मैंने आपको इसमें एक लाइफ साइकिल बताया था कि इनके लाइफ साइकिल में बेसिकली तीन फेजेस होते हैं। इनके लाइफ साइकिल में तीन फेजेस कैसे होते हैं कि सेक्सुअल रिप्रोडक्शन से अपन शुरू कर रहे हैं, यहाँ पर ये बेसिडियोस्पोर हैं। बेसिडियोस्पोर क्या होते हैं, डेवलप होते हैं और वो फंगल हाइफी बनाते हैं, ठीक है। अलग अलग टाइप के, सपोज that इसको अपन ने मान लिया फीमेल, इसको अपन ने मान लिया मेल, ठीक है। अब ध्यान समझते जाना, ओके। इसको अपन ने मान लिया फीमेल, इसको अपन ने मान लिया मेल। उसके बाद इन्होंने हाइफी बनाया, ये दोनों हाइफी मिक्स हो गए। अभी वो डाइकैरियोटिक कंडीशन में है, न्यूक्लियस मिक्स नहीं हुए हैं। यही डाइकैरियोटिक कंडीशन डेवलप करेगा basidiocarp. Basidiocarp is a fruiting body या फंगल बॉडी जिसके अंदर होते हैं बेसिडियम। बेसिडियम क्या होता है, बेसिडियम is a structure जिसके अंदर बेसिडियोस्पोर डेवलप होते हैं, ठीक है। तो ये आपके डाइकैरियोटिक कंडीशन अभी जो कि बेसिडियोकार्प को डेवलप करता है, आई बात समझ में, बेसिडियम को डेवलप करता है, पर अभी उसमें जो है स्पोर अच्छे से डेवलप नहीं हुए हैं। पर ध्यान समझना, अभी आपके पास ये जो बेसिडियोकार्प है इसके पास क्या क्या है, पूरी फुल बॉडी को बेसिडियोकार्प कह सकते हैं आप। इसके अंदर गिल्स होते हैं, गिल्स के पास बेसिडिया होता है, ठीक है। बेसिडिया क्या होता है, बेसिडिया एक वो कंडीशन है, ध्यान से देखिए, this is the basidium जिसके ऊपर क्या लगे हुए हैं, जिसके ऊपर लगे हुए हैं स्पोर्स। स्पोर कैसी कंडीशन में, डाइकैरियोटिक कंडीशन में है। उसके बाद इसी स्पोर के अंदर क्या होगा भाई, न्यूक्लियस मिक्स होगा। तो अब स्पोर के पास कैसे न्यूक्लियस होगा, डिप्लॉयड न्यूक्लियस, ओके। अब ये न्यूक्लियस जो है मियोसिस डिवाइड करेंगे तो एक ही बेसिडियम के ऊपर कितने स्पोर बन गए, चार, ठीक है। अब इन स्पोर्स में जिसको आपने मेल कंसिडर किया वो भी बन रहे हैं, जिसको आपने फीमेल कंसिडर किया वो भी बन रहे हैं, ठीक है। उसके बाद ये स्पोर जमीन में गिरेंगे, जमीन में गिरने के बाद रिस्पेक्टिवली ये फिर से नया हाइफा बनाएंगे और सेम वही कंडीशन चलती रहेगी। तो इनके लाइफ साइकिल में बेसिकली तीन फेज है, हैप्लॉइड फेज जिसमें सिर्फ सिंगल सेट ऑफ क्रोमोसोम है, डाइकैरियोटिक फेज जिसमें डबल सेट ऑफ क्रोमोसोम है पर अभी न्यूक्लियस मिक्स नहीं हुआ है, इसमें double set of chromosome due to the mixing of the nucleus, so this is called as alteration of generation. तो आज आपको मैंने ये पढ़ाया था लास्ट क्लास में, आज अपन को कुछ अलग पढ़ना है, ठीक है। नाउ आज मैं आपको बताने वाली हूँ Basidiomycetes का कुछ एग्जाम्पल, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है, पढ़ना बहुत जरूरी है, एग्जाम में आता है। Let me talk about the smuts, ठीक है, क्या होते हैं स्मट, बिल्कुल ध्यान से समझना, ओके। देखिए स्मट जो होते हैं ये एक ऐसे Basidiomycetes हैं जो कि थिक वॉल्ड स्पोर प्रोड्यूस करते हैं। ये स्पोर ब्लैक कलर के होते हैं। ये जो स्पोर होते हैं ये ग्रुप में, गुच्छों में पाए जाते हैं और फिर जो है जब इनको स्प्रेड होना होता है ना बच्चों, तो ये स्पोर फट जाते हैं और पाउडर जैसा स्प्रेड करते जाते हैं, ठीक है। तो इनके जो स्पोर होते हैं वो मोटे-मोटे होते हैं, ब्लैक कलर के होते हैं, जिन्हें आप कहते हैं स्मट स्पोर, ठीक है। उसके बाद स्मट जो होते हैं वो दो प्रकार के हो सकते हैं, एक होता है कवर्ड स्मट और एक होता है लूज स्मट, ठीक है, okay. In covered smut the spore mass remain in the membranous covering of sorus, ठीक है, ध्यान समझना। नॉर्मली जो स्पोर होते हैं, there are two types of smut. Smuts are the, uh, category of the Basidiomycetes. इनके जो स्पोर्स होते हैं या तो इधर उधर फ्री घूमते रहेंगे या तो ये किसी मेम्ब्रेनस कवरिंग में बंद रहेंगे, ठीक है। मेम्ब्रेनस कवरिंग के अंदर बंद रहते हैं तो इसे आप कहते हैं सोरस। क्या कहते हैं? सोरस, ठीक है। जैसे कि ऑस्टिलोगो हॉर्डाई, ठीक है, ऑस्टिलोगो हॉर्डाई जो होता है ये कवर्ड स्मट ऑफ बार्ली है, ठीक है। बार्ली के खेतों में ये अगर आप उनकी पत्तियाँ देखेंगे, ठीक है, तो इनके ऊपर गुच्छों में ऐसे ऐसे आपको दिखाई देंगे, एक पतली सी कवरिंग होगी, इस कवरिंग के अंदर काले काले छोटे छोटे से आपको स्पोर्स इसके दिखाई देते हैं, ठीक है। And Ustilago maydis smut of the smut of the corn, आप ये देख लो, देखो ध्यान से, जब हमने कॉर्न को फाड़ोगे तो इसे काले काले गुच्छे आपको दिखाई देंगे इसके अंदर। तो मेम्ब्रेनस कवरिंग होती है पतली सी जिसके अंदर काले काले स्पोर्स पाए जाते हैं। Ustilago hordei is the smut of the barley and Ustilago maydis is the smut of the corn, ठीक है। Loose smut spores are exposed by the eye attached to the host, ठीक है। लूज स्मट कैसा होता है कि जैसे ही वो किसी सब्जी से, जैसे मान लो जिसको भी अटैक करना है उसके ऊपर जब अटैक करेगा या उस पर अटैच होगा तो उसके ऊपर कोई कवरिंग नहीं होगी, डायरेक्टली वो अटैच कर हो जाएगा, कोई टेंशन नहीं है, ठीक है। जैसे कि ऑस्टिलो, ऑस्टिलोगो न्यूडा ट्रिटिकाई, ठीक है, wheat, triticale, Triticum aestivum is the botanical name of the wheat, ठीक है। तो Ustilago nuda is the loose smut of the wheat and Ustilago avenae is the loose smut of the oat, ठीक है। तो जब लूज स्मट होगा तो आपको पाउडर जैसा दिखेगा, जबकि जो कॉम्पैक्ट स्मट होगा जो आपका this sorus के अंदर होगा या मेम्ब्रेनस कवरिंग के अंदर होगा वो आपको गुच्छों में दिखाई देगा, ठीक है, okay. Now next is the mushrooms. बहुत बहुत प्यारे प्यारे मशरूम्स आ जाइए, ठीक है, ध्यान से देखिए, ओके।
ये एडिबल भी हो सकते हैं और नॉन एडिबल भी हो सकते हैं, ठीक है, ओके। ये एग्रीकल्स इसको अपन लोग कह सकते हैं, ठीक है। इनके पास बेसिडियोकार्प होता है अम्ब्रेला लाइक, आप लोगों को मैंने पहले भी यहाँ पे बताया था, बेसिडियोकार्प अम्ब्रेला लाइक बॉडी, नीचे स्टाइप, ठीक है, ओके। नाउ इनके पास अम्ब्रेला लाइक बेसिडियोकार्प होता है, ये अम्ब्रेला आपको दिखाई दे रहा है। इनके नीचे गिल लाइक स्ट्रक्चर होते हैं जिनके अंदर क्या होते हैं, जिनके अंदर स्पोर्स पाए जाते हैं, ठीक है। सबसे common example of the mushroom जिसको आप खा सकते हैं वो है एगेरिकस कंपेस्ट्रिस, ओके, एगेरिकस बाइस्पोरस, ठीक है, वॉर्वेरेलिया, ठीक है, वॉल्वेशिया, पैडी स्ट्रॉ मशरूम, ठीक है, एंड प्लूरेटस, जैसे कि this is the paddy straw mushroom and this is the Agaricus, जिसको दोनों को आप खाते हैं। इवन मैं आपको बताऊं कि मशरूम्स को उगाने का सबसे बेहतरीन तरीका ही यही होता है कि ट्री में चारा बिछा, ट्रे में चारा बिछा दो, मॉइस्चर दे दो, थोड़ी सी उसमें गंदगी डाल दो, पत्ते वत्ते का एक्सट्रैक्ट वगैरह डाल दो, और फिर उसके बाद इनके स्पॉनिंग कर दो, ठीक है, इनके स्पोर्स डाल दो, ये अपने आप ग्रो हो जाते हैं, ठीक है। तो हम ये दोनों मशरूम्स खाते हैं, एगैरिकल्स भी और पैडी स्ट्रॉ मशरूम भी, इन दोनों मशरूम्स को हम लोग खाते हैं, ठीक है। Now let's talk about the toadstool, ठीक है। Toadstool, there are 70 to 80 species of the toadstool found in the world, ठीक है। और why it is called as toadstool, let me tell you about this. लोग ऐसा मानते हैं थे कि uh, जो स्टूल होता है मेंढक का वो बड़ा ही पॉइजनस होता है, ठीक है, बड़ा ही पॉइजनस होता है, ठीक है। तो लोग इस मशरूम को खाकर मर गए, ठीक है। तो लोगों को ये लगा कि मेंढक ने इसके ऊपर कुछ किया होगा इसलिए ये भी जहरीला हो गया, तो इसको हम लोग टोडस्टूल मशरूम्स के नाम से जानने लगे, ठीक है। टोडस्टूल मशरूम में ऐसा क्या है जो खतरनाक होता है, जो पॉइजनस होता है, लेट मी टेल यू. इसके अंदर होते हैं एल्केलॉइड्स। क्या होते हैं? एल्केलॉइड्स होते हैं। मस्क, इन एल्केलॉइड्स को आप क्या कहते हैं? मस्क्रेन, एग्रीकेन, फेलेन, कुछ भी कह सकते हैं आप। इनके अंदर ये जो टॉक्सिन्स होते हैं जैसे मस्करेन, एग्रीकेन, ये बड़े ही खतरनाक होते हैं। इसको लेने से आदमी मर सकता है। आई बात समझ में? तो ये टोडस्टूल मशरूम होते हैं। लोगों का ये मानना था कि जहां पर टोडस्टूल कर देता है वहां पर ये ग्रो हो जाते हैं और ये जहरीला मार देते हैं लोगों को, ठीक है। Toadstool mushrooms are the poisonous mushroom which are generally have white spores. तो आपको दिख रहे हैं ना छोटे छोटे व्हाइट व्हाइट स्पोर्स इसके ऊपर। एमेंटिया कैशेरिया, इसे आप सी, सिजेरिया, सॉरी, इसे आप सीजर मशरूम कहते हैं, ठीक है। तो एमिंटिया, एमनीटा, सॉरी, एमनीटा सिजेरिया, ये सीजर मशरूम क्यों कहलाता है? क्योंकि सीजर जो रोमन एम्पायर के राजा थे सीजर, इसको खाने के बाद मर गए, ठीक है, इनको पॉइजनिंग हुई, ठीक है, तो इसलिए इसका नाम ही सिजेरियन मशरूम रखा ही जाने लगा। तो Amanita caesarea is the Caesar's mushroom, ठीक है। Another toadstool mushroom is Amanita phalloides, ठीक है, डेथ कप कहते हैं इसको, खाने के बाद आदमी मर ही जाता है, इसमें फेलाइन नाम का एल्केलॉइड पाया जाता है। Next is this Amanita muscaria, it is called as fly, fly agaricus. Next is the Gyromitra esculenta, it is a heat labile carcinogen and toxin. मतलब गायरोमेट्रा के पास ऐसे टॉक्सिन होते हैं जो पकाने के बाद भी ख़त्म नहीं होते। तो अगर आपके पास गलती से ऐसा कोई मशरूम आ भी गया है, ठीक है, मतलब वैसे तो आएगा नहीं, पर अगर मान लीजिए आप देखते भी हैं तो अगर लोग सोचते हैं कि मशरूम कितना भी जहरीला हो पकाने के बाद उसके टॉक्सिन खत्म हो जाएंगे, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। तो Amanita caesarea is one of the mushroom जो कि रोमन एम्पायर को भी पॉइजनिंग कर सकता है। आई बात समझ में? ठीक है। तो टोडस्टूल मशरूम 70 टू 70 टू 80 स्पीशीज आज भी इसकी पाई जाती हैं, ठीक है। Now rust के बारे में हम लोग बात करते हैं, ठीक है। देखिए क्या होता है रस्ट, रस्ट के बारे में, आ जाओ आ जाओ आ जाओ। रस्ट देखिए, कहीं भी जंग लगती है तो वो जगह आपको पीली दिखाई देती है, पीला कलर ये देती हैं, इसीलिए इनका नाम रस्ट है, ठीक है। They are categorized by the formation of rusty pustules containing spores, ठीक है। तो यहाँ पर आपको पीले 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 ब्राउन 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 करके आपको चकत्ते दिखाई दे रहे हैं ना, इन्हीं चकत्तों के अंदर आपके स्पोर्स होते हैं। जैसे पक्सीनिया ग्रामिनिस ट्रिटिकाई, वीट के ऊपर अगर आपको ऐसे ब्राउन चकत्ते दिख रहे हैं, मतलब इस वीट को रस्ट इन्फेक्शन हो, रस्ट इन्फेक्शन हो चुका है, किसका? पक्सीनिया ग्रामिनिस का, ठीक है। It is called as black rust of the wheat, ठीक है। तो ब्लैक और ब्राउनिश चकत्ते आपको दिखाएंगे, दिखाई देंगे। पक्सीनिया ग्लूमेरम और Puccinia striiformis, it is the yellow rust of wheat. Wheat में आपको स्ट्रीफॉर्मिस दिख रहा है, पीले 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 कलर के ऐसे स्पोर्स टाइप के, ठीक है। Next is Puccinia that recondita, it is a brown rust of wheat. तो कभी भी अगर आपको गेहूं के खेतों में ब्लैक, ब्राउन, येलो ऐसे कोई भी उभारदार चकत्ते दिखाई दे तो अगली बार हमेशा याद रखना कि पक्सीनिया का इन्फेक्शन इसे हो चुका है। There are so many species, graminis, glumarum, recondita, इनके इन्फेक्शन से पूरा वीट का जो खेत है वो खराब हो जाता है, क्योंकि ये जो स्मार्ट जो आपके रस्ट होंगे, बस्ट होंगे, इसके अंदर स्पोर है, स्पोर पूरे खेतों में फैल जाएंगे, पूरा खेत तबाह हो जाएगा, ठीक है। Puccinia is the heteroecious obligate parasite. आई बात समझ में? और हेट्रोशियस ऑब्लिगेटरी पैरासाइट का मतलब क्या होता है, let me talk about this. देखिए, हमेशा ये याद रखिए कि किसी भी लाइफ साइकिल, अगर मुझे किसी का खून चूसना है ना, तो हमेशा मैं उसके पीछे ही पड़े रहूंगी। पर अगर मेरे लाइफ साइकिल में मैं दो लोगों का खून चूसती हूँ तो मैं कैसी हो गई, हेट्रोशियस, ठीक है। पर मुझे खून तो चूसना है, सीधी बात ये। तो इसका मतलब ये कि I am obligatory parasite. मैं कैसी पैरासाइट हूँ, ऑब्लिगेटरी, मांगता तो मांगता, चाहिए तो चाहिए। अब ऐसी कंडीशन में मेरे लाइफ साइकिल में दो होस्ट हैं, पहले कुछ समय तक मैं उसका चूस लूं, फिर कुछ समय तक उसका चूस लूं। ऐसी कंडीशन में ऐसी स्पीशीज जिनके पास दो होस्ट होते हैं, एक होता है प्राइमरी होस्ट और एक होता है सेकेंडरी होस्ट, ठीक है, इसे आप कहते हैं हेट्रोशियस कंडीशन। पक्सीनिया ग्रामिनिस जो होता है वो मेनली हेट्रोशियस होता है, प्राइमरी होस्ट है इसका वीट और सेकेंडरी होस्ट है इसका बर्बेरी, ठीक है, ओके। तो वीट से पहले लेते हैं फिर बर्बेरी में चले जाते हैं। आई बात समझ में? कोई दिक्कत परेशानी नहीं होनी चाहिए। Next let's talk about the hallucinogens, ठीक है। इसको आप मैजिक मशरूम भी कहते हैं। इसको खाने के बाद आदमी को ऐसा लगता है कि वो ऐसा उड़ रहा है, ऐसे रंगीन दुनिया नजर आती है, ठीक है। गालिब, ऐसी रंगीन दुनिया में जाने के लिए लोग बहुत परेशान रहते हैं, ठीक है। तो इस मशरूम को जनरली ये बैंगलोर के आसपास के एरियाज में इंडिया में मिलते हैं, मैं खाने की सलाह नहीं दे रही हूँ। लोग इसको केक्स में, डेजर्ट्स में, चावल में, दाल में, रोटी में, सब में मिला मिला के खाते हैं। खाने के बाद उसको आदमी को ये लगता है कि वो ऐसा उड़ रहा है। आई बात समझ में? तो अगली बार जब किसी को लगे कि हमको मशरूम खाने के बाद ऐसा लग रहा है, तो एक्चुअली उनने एक अलग प्रकार का मशरूम खा लिया है जिसका नाम है मैजिक मशरूम। जिसका नाम क्या है? मैजिक मशरूम, या इसको हम हेलुसिनोजन करने वाला मशरूम भी कह सकते हैं। आई बात समझ में? ये जिस स्पीशीज की वजह से होता है उसका नाम है सिलोबी मैक्सिकाना। आई बात समझ में? क्या करता है ये? एक्चुअली ये एक एल्केलॉइड कह सकते हैं या एक प्रोडक्ट प्रोड्यूस करता है जिसका नाम है साइलोबिन। साइलोबिन जैसे ही आप इसको खाते हैं ना, इसको जनरली ऐसे लोगों को फ्रेश खाना बड़ा पसंद है ये। अब मैंने कभी ट्राई नहीं किया है, मैंने सिर्फ पढ़ा है, ठीक है। तो लोग क्या करते हैं, इसको पहले सुखा देते हैं और फिर इसको खाते हैं। तो इसके अंदर एक प्रोडक्ट होता है, एक क्या कह सकते हैं, हेलुसिनोजिन एजेंट होता है जिसका नाम है साइलोबिन। अब साइल जैसे ये खाते हैं ना, तो साइलोबिन जाके लीवर में टूटता है। आई बात समझ में? साइलोबिन टूटता कैसा है? डीफास्फोराइलेशन होता है उसमें, ठीक है। उसके बाद डीफास्फोराइलेशन के बाद साइलोबिन जो है टूटता है और जैसे टूटता है तो ये इफेक्ट शुरू करता है, साइकेडेलिक इफेक्ट, मैजिक इफेक्ट। आदमी को ऐसा लगता है कि वो उड़ रहा है। That is why it is called the magic mushroom. आई बात समझ में? क्या क्या होने लगता है उसको, यॉर्निंग होगा, थकान होगी, रिलैक्स फील होगा, ड्राउजी फील होगा, डरने लगेगा, हंसने लगेगा, रोने लगेगा और उसको एक साथ सात से आठ चीजें दिखाई देंगी। आई बात समझ में? तो इन्हें हम मैजिक मशरूम, श्रूम के नाम से, blue magic mushroom, golden blue mushroom के नाम से, अलग-अलग नाम से जानते हैं, ठीक है। So Psilocybin mexicana is the species of mushroom, has hallucinating property similar to LSD, ठीक है, लाइसर्जिक एसिड डाइएथाइलामाइन। तो इसके जैसी प्रॉपर्टीज होती हैं, तो जैसे इसको खाने के बाद नशा होता है वैसे इसको भी खाने के बाद नशा होता है, ठीक है। It is used by the Mexican Indian during the certain religious ceremony, ठीक है। तो जो मैक्सिकन इंडियंस हैं ये लोग वो जब भी कुछ कोई अच्छी सेरेमनी होती है तो लोग जैसे वाइन लेते हैं, विस्की लेते हैं, बियर लेते हैं, वो लोग मशरूम खाते हैं, सबके अपने अपने रिलीजियस वैल्यू है। So look at this, this beautiful mushroom is called as magic mushroom, ठीक है। साइलोबिन प्रोड्यूस करता है ये, ठीक है। Next let's talk about the Armillaria which is the largest fungi, ठीक है। सबसे बड़े मशरूम होते हैं ये, this is the largest fungi. ये क्या करते हैं पता है, ये पूरे पूरे जंगलों में उगे हुए रहते हैं, पूरे पूरे जंगलों में उगे हुए रहते हैं। कुछ कुछ जंगल तो मैंने ऐसे भी पढ़े हैं बच्चों जो ढाई ढाई हजार किलोमीटर तक ये ग्रो किए हुए हैं। इससे क्या होता है कि ये क्या करते हैं कि पूरा जंगल का न्यूट्रिशन खींच लेते हैं। अब जंगल का न्यूट्रिशन खींच लोगे तो पेड़ों को क्या मिलेगा, कुछ नहीं, ठीक, इसलिए पेड़ कमजोर होते जा रहे हैं, ठीक है। ये बहुत ही ज्यादा बड़े मशरूम्स होते हैं, ठीक है। इन्हें आप हनी मशरूम भी कहते हैं। It is a serious root parasite of both hardwood and conifers, ठीक है। तो ये रूट पैरासाइट अब बड़ा है, अब बड़ा है तो ज्यादा है भाई। अगर मैं बड़ी हूँ, अगर मेरा बॉडी स्ट्रक्चर बड़ा है तो भोजन भी तो ज्यादा चाहिए कि नहीं चाहिए। अब भोजन मैं कहाँ से लूंगी? तो ये क्या करते हैं, जो आपके बड़े-बड़े कोनिफर ट्रीज, जो बड़े-बड़े ट्रीज रहते हैं, उनकी रूट में फंस जाते हैं, उनकी रूट से ये न्यूट्रिशन लेना शुरू कर देते हैं। आई बात समझ में? तो रूट को खत्म कर देते हैं, तो रूट से न्यूट्रिशन लेते रहेंगे, लेते रहेंगे, इससे जंगल जो है बेचारा धीरे धीरे कमजोर होने लगता है, पेड़ गिरने लगते हैं, ठीक है। The fungus developed rhizomorphs into the phloem of the host and the block the food supply. अच्छा, जनरली आपको पता है कि फूड की सप्लाई प्लांट में कहाँ से होती है, फ्लोएम से होती कि नहीं होती। अब फ्लोएम में ही कोई घुस जाए, भाई मेरे क-, आज किचन में चार रोटी और एक कटोरी सब्जी मैंने बनाई, ठीक है, जो कि मैं बना नहीं पाती हूँ, मान लो बनाया मैंने, आज मेरा मन था। अब उसके बाद जो है अपने दीपक भैया आए और कुछ नहीं पूछा, अच्छा नहीं, घुस गए अपने किचन में और उनने मेरी रोटी सब्जी खा ली।
अब नहीं बना सकती, इतना ही मेरे पास राशन था, मैंने उतना खाना बना लिया था, अब वो आए और उन्होंने जो है तो खा लिया पूरा, अब मेरे पास तो कुछ नहीं बचाना, अब वो मेरे किचन में ही बैठे रहे, जैसे ही मैं कुछ बनाती हूँ वो तुरंत खा जाते हैं। तो इसका मतलब ये कि दीपक भैया is the parasite of my food, ठीक है। तो ये बड़े-बड़े जो कॉनिफर ट्री जो अपना खाना बनाते हैं उसमें ये राइजोमॉर्फ डेवलप कर लेते हैं, मतलब थ्रेड लाइक अरेंजमेंट। तो ये थ्रेड लाइक अरेंजमेंट उनके फ्लोएम में घुसा हुआ रहता है। अब जो भी फ्लोएम से खाना आता है दन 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 लेते रहते हैं और अपना साइज बड़ा करते रहते हैं, पेड़ों को खाना नहीं मिलता, बेचारे पेड़ मर जाते हैं, ठीक है। So this is the Armillaria. Now next fungus is the puff balls. Puff balls को थोड़ा बहुत हम एडिबल मशरूम्स के, के अंदर लेते हैं। इनका जो बेसिडियोकार्प रहता है is a stalked rounded structure which upon ripening release out the puff और स्पोर्स, ठीक है। तो जनरली इनका जो बेसिडियोकार्प, इनका जो बॉडी रहता है वो एक्चुअली राउंड राउंड रहता है। आई बात समझ में? इनका जो स्टॉक, जनरली फंगस का बॉडी कैसा होता है, इट इज लाइक दैट ना, तो इनके पास स्टॉक होता है और आपका ये, आ, उनके ऊपर बेसिडियोकार्प ऊपर होता है, पर इनका जो पूरा स्ट्रक्चर है, स्टॉक मुस्टाक सब एक राउंड स्ट्रक्चर के अंदर होता है, ठीक है। जब ये फटते हैं तो सारे स्पोर्स बाहर निकाल देते हैं, ठीक है। तो ये पफ लाइक आपको दिखाई देंगे, ऐसा लगता है कि कॉटन है, ऐसा लगता है रुई के देखो गुच्छे जैसे लगते हैं। The fructification may grow above and below the substratum, ठीक है। तो हमेशा ये पता है कहाँ, जैसे नॉर्मली फंगस कहाँ ग्रो होता है, जमीन के ऊपर ऐसा दिखाई देता है। ये हो सकता है कि तने के नीचे ग्रो हो जाए, हो सकता है कि तने के ऊपर ग्रो हो जाए। तो सबस्ट्रेटम वो जगह होती है जहां पर कोई भी चीज आप ग्रो करते हैं, तो हो सकता है ये उसके नीचे ग्रो होने लगे, हो सकता है ये उसके ऊपर ग्रो होने लगे, तो इनके लिए कोई बहुत ज्यादा टेंशन वाली बात नहीं है, ठीक है। लाइकोपर्डन एंड ऑबली, जो आपका ओब्लॉन, ओब्लॉन जिस्पोरम होता है, ठीक है, लाइकोपर्डन और oblongisporum, these are the two species of the, that puff balls. Okay, now bracket fungi, bracket fungi जो होते हैं ये जनरली बड़े-बड़े ट्रीज में पाए जाते हैं, और अगर आप इनको देखें तो ऐसा लगता है कि ब्रैकेट लगा हुआ, नहीं लग रहा ऐसा, ठीक है। तो ब्रैकेट फंजाई, अ, जैसे कि, अ, पॉलीस्पोरस होता है, बहुत सारी और भी स्पीशीज हैं इस फंगस की, तो ये बड़े-बड़े ट्रीज में और बड़े-बड़े पत्थरों में पाई जाती हैं, ठीक है। जैसे कि लिखा भी हुआ है, these are the basidiomycetes whose basidiocarp of fructification appear on the tree trunk. तो जनरली इनका जो बॉडी होता है वो ब्रैकेट जैसा होता है और चिपका हुआ होता है किसी बड़े-बड़े ट्री से, हमेशा याद रखिए। और ये हमेशा ऐसा लगता है कि किसी ब्रैकेट या शेल्फ जैसे, ठीक है, जैसे कि फॉर्मिस एपेलेंटस, ठीक है, पॉलीपोरस, ठीक है, गैनोडर्मा। गैनोडर्मा भी आपको मैंने पढ़ाया। अब अगर ये ऐसे लगे रहेंगे और ऐसे नहीं लगे रहते, पूरा पूरा तना भरा रहता है, पूरा तना का न्यूट्रिशन वगैरह खींच लेते हैं, अंदर ही अंदर उसको खोखला कर देते हैं, ठीक है। तो ये होते हैं bracket fungi. Now So this is all about the fungi, ठीक है, this is all about the, uh, Basidiomycetes, some of the example of this. मैंने आपको इसमें स्मट पढ़ाए, मशरूम्स पढ़ाए, टोडस्टूल पढ़ाया, रस्ट पढ़ाया, हेलुसिनोजेंस पढ़ाया, आर्मिलेरिया पढ़ाया, पफ बॉल्स पढ़ाया और ब्रैकेट फंजाई पढ़ाया। तो आई होप आपको Basidiomycetes का लेक्चर आपने इंजॉय किया होगा। आपको मैं नेक्स्ट क्लास में मिलूंगी अलग क्लास ऑफ फंजाई के साथ, जो कि लास्ट क्लास होगी, ठीक है। Last class of fungi next class में डील करेंगे। तो see you in the next class. Lecture देखते रहिए, एंजॉय करते रहिए। और अगर ये एग्जाम्पल थे, इसमें ज़्यादा कुछ आपको एक्सप्लेन करना नहीं है। अगर स्पीशीज़ याद नहीं भी हो तो कोई भी टेंशन नहीं है, एक दो बार वीडियो देख लेना तो आपको चीज़ें याद हो जाएंगी। बस ये याद रखना कि गैनोडर्मा बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। So see you in the next class. घर पे रहिए, सेफ रहिए। Thank you so much.